जय हिंद दोस्तों, मैं ऋतिक राज स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel form fill up की नॉलेज में। दोस्तों आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों director of general central reserve police force यानी कि सीआरपीएफ में बहुत बढ़िया वैकेंसी निकला हुआ है। ये वैकेंसी किसके लिए है, कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, सैलरी क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, अप्लाई कैसे करना है, पूरी प्रोसेस मैं आप लोगों को बताऊंगा। कब से कैसे क्या मतलब करेंगे हम, अप्लाई करेंगे, सिलेक्शन प्रोसेस सब बताऊंगा। दोस्तों इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो H T P S recruitment dot R T sorry dot C R P F dot G O V dot in ये वेबसाइट है। एडवर्टाइजमेंट नोटिस है, recruitment for the post of group B and group C के लिए है। नॉन मिनिस्ट्रियल नॉन गजेटेड यहाँ पे है, signal staff C R P F, sub inspector radio operator, crypto technical civil, ASI technical draftsman. यहाँ पे देखिए date of submission online application है एक पाँच दो हज़ार तेईस से स्टार्ट होगा, यानी कि एक मई 2023 से Form स्टार्ट होगा। और लास्ट डेट जो इसका Form भरने का है वो इक्कीस पाँच दो हज़ार तेईस को है। रिलीज ऑफ एडमिट कार्ड जो है वह तेरह जून दो हज़ार तेईस को एडमिट कार्ड रिलीज किया जाएगा। Schedule of computer based test जो होगा वो 24 और 25 जून को कराया जाएगा। यहाँ पे अगर हम आगे बढ़ते हैं तो इसका जो है ना application will be accepted online mode, मतलब केवल और केवल ऑनलाइन मोड में ही अप्लीकेशन होगा। यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो the recruitment will be consist written examination, computer based test होगा, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट यानी कि पीएसटी होगा, फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट होगा, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा, मेडिकल टेस्ट होगा, ये सब होगा। तो इसमें किसमें क्या होगा और क्या, तो यहाँ पे देखते हैं तो written examination CBT will be held on post wise, मतलब इसका पोस्ट वाइज कराया जाएगा। Physical standard test, efficiency test, documents verification, medical examination, ये आपको रिटन एग्जाम निकालने के बाद। अगर हम बात करें तो सब इंस्पेक्टर जो है वो ग्रुप बी के अंदर आता है। इसमें पे लेवल सिक्स का है, यानी कि पैंतीस हजार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हजार चार सौ तक सैलरी है। आप इस सैलरी देख के समझ सकते हैं कि इसमें टेंथ और ट्वेल्थ वाले अप्लाई नहीं कर सकते हैं। सब इंस्पेक्टर जो क्रिप्टो है इसमें सभी ग्रेजुएशन पोस्ट के लिए ही है। इसमें भी लेवल छः का है, पैंतीस हजार चार सौ से एक लाख बारह हजार तक। यहाँ पे देखिए सब इंस्पेक्टर टेक्निकल जो है इसमें भी लेवल छः का सैलरी है, पैंतीस हजार चार सौ से एक लाख बारह हजार। यहाँ पे देखिए सब इंस्पेक्टर सिविल है, मेल है, इसमें छः लेवल छः का है। यहाँ पे देखिए असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर का अगर आप देखिएगा टेक्निकल का तो ये भी उनतीस हजार दो सौ है, ग्रुप सी का है। यहाँ पे देखिए असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर ड्राफ्टमैन का है जिसमें लेवल पाँच का है, उनतीस हजार दो सौ से बानवे हजार तीन सौ तक। अगर आप पोस्ट की देखिएगा तो यहाँ पे देखिए इसके अलावा भी जो भी गवर्नमेंट मतलब गवर्नमेंट के सैलरी में दिया जाता है, जैसे कि dearness allowance, house rent allowance, transport allowance, ration money allowance, uniform allowance, free free accommodation, ये सब आपको दिया जाएगा। फ्री मेडिकल फैसिलिटी, ये सब आपको जो, जो सीआरपीएफ के नौकरी में दिया जाता है ये सब आपको दिया जाएगा। सब इंस्पेक्टर आरओ की बात करें तो इसमें के यूआर के मतलब आठ पोस्ट हैं, ईडब्ल्यूएस के दो हैं, ओबीसी के पांच हैं, एससी के तीन हैं, एसटी के वन है, टोटल उन्नीस पोस्ट वैकेंसी है।
सब इंस्पेक्टर क्रिप्टो की बात करें तो यूआर के लिए दो है, ईडब्ल्यूएस के लिए एक है, ओबीसी के लिए दो है, एससी के लिए एक है, एसटी के लिए एक है, टोटल सात पोस्ट है। सब इंस्पेक्टर टेक्निकल में पाँच पोस्ट है, सब इंस्पेक्टर सिविल मेल में बीस वैकेंसी है। यहाँ पे असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर टेक्निकल में एक सौ छियालीस वैकेंसी है, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर ड्राफ्टमैन में पंद्रह वैकेंसी है, टोटल दो सौ बारह वैकेंसी है, जिसमें पचासी जनरल के लिए, तेईस ईडब्ल्यूएस के लिए, छप्पन ओबीसी के लिए, बत्तीस एससी के लिए और सोलह एसटी के लिए। इसका जो Form भरने का है वेबसाइट वो है recruitment dot C R P F dot G O V dot in, इस पे आप भर सकते हैं। यहाँ पे देखिए दस परसेंट जो वैकेंसी है वो एक सर्विसमैन के लिए रिजर्व रखा जाएगा और दस परसेंट आरक्षण जो है वो ईडब्ल्यूएस को भी मिलता है। यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे देखिए रिजर्वेशन एंड यहाँ पे रिजर्वेशन बताया गया है कि एससी को रिजर्वेशन मिलेगा और एसटी को रिजर्वेशन मिलेगा, ओबीसी को मिलेगा और ईडब्ल्यूएस को मिलेगा और एक सर्विसमैन को मिलेगा। ये Form केवल और केवल ये सिटीजन ऑफ इंडिया के लोग ही अप्लाई कर सकते हैं और ये सिटीजन ऑफ नेपाल के भी और ये सिटीजन ऑफ भूटान के भी लोग अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम एज लिमिट की बात करें तो देखिए इसका एज लिमिट बताया गया है कि बिलो तीस ईयर, यानी कि अगर आप तीस साल से कम है तो आप Form भर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इक्कीस पाँच दो हज़ार तेईस को इसका काउंट एज काउंट किया जाएगा। बीस पाँच उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर इसका एज इक्कीस से तीस साल चाहिए और बीस पाँच उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर इक्कीस पाँच दो हज़ार दो के बीच में अगर आपका एज है तो आप Form भर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए टेक्निकल ड्राफ्टमैन ने बोला गया है कि आप अठारह से पच्चीस साल के बीच भी आते हैं तो आप Form भर लेंगे। एस सी एस टी वाले को पाँच साल का एज में छूट दिया जाएगा, ओबीसी को तीन साल का छूट दिया जाएगा। और यहाँ पे देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट सर्वेंट को जो है वो चालीस ईयर अप टू है, फिर भी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए ग्रुप बी सी में एक सर्विसमैन के लिए बताया गया है, एक सर्विसमैन अगर आप जनरल से आते हैं तो आपको कितना छूट दिया जाएगा, और सर्विस के बाद आपको तीन साल का छूट दिया जाएगा। और एक सर्विसमैन ओबीसी को सर्विस के बाद छह साल का, एक सर्विसमैन एससी को सर्विस के बाद आठ साल का, एक सर्विसमैन एसटी को सर्विस के बाद आठ साल का। यहाँ बताया गया है कि आप अगर जम्मू का ऑर्डिनेंट जम्मू कश्मीर से बिलोंग करते हैं तो इसको आप पाँच साल का छूट मिलेगा। ये सब एज का छूट बताया गया है, जो कि आप एक बार अच्छे से इसका Notification रीड कर लीजिएगा तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन जो है ना अच्छे से मिल जाएगी। यहाँ पे आप अगर देखिएगा तो और अगर हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे देखिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन में बताया गया है कि यहाँ पे देखिए education qualification as a closing date application, यानी कि इक्कीस पाँच दो हज़ार तेईस से पहले ये सब आपको क्वालिफिकेशन चाहिए। सब इंस्पेक्टर रेडियो ऑपरेटर में बोला गया है कि bachelor bachelor degree equivalent from a recognised university with mathematics, physics और computer science as a subject, यानी कि ये सब सब्जेक्ट से अगर आप पढ़े हैं तो आप मतलब रेडियो ऑपरेटर में अप्लाई कर सकते हैं। सब इंस्पेक्टर क्रिप्टो में बोला गया है कि bachelor degree equivalent recognise university with mathematics and physics as subject. और यहाँ पे सब इंस्पेक्टर टेक्निकल में बोला गया है कि बी ए बी यानी कि बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग या बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी आप किए हैं इलेक्ट्रॉनिक्स से या इलेक्ट्रॉनिक्स टेलीकम्युनिकेशन से, तो आप ये Form भर सकते हैं। यहाँ पे बोला गया है सब इंस्पेक्टर सिविल में बोला गया है कि इंटरमीडिएट थ्री इयर्स का Intermediate with three year diploma अगर आप पास हैं तो आप भर सकते हैं। यहाँ पे बोला गया है असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर टेक्निकल में कि टेंथ क्लास पास हैं प्लस या BSc degree physics class tenth class के साथ साथ थ्री ईयर का डिप्लोमा रेडियो इंजीनियरिंग में या electronics computer of recognise institute से किए हैं तो या बीएससी डिग्री किए हैं तो आप यह Form भर सकते हैं। असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर ड्राफ्ट में बोला गया है कि pass in matric English general science and mathematics from a recognisation board with three years diploma in draftsman course. यहाँ पे अगर और बात बोलिएगा तो लिखा हुआ है कि written examination PST will be recognise produce equivalent, मतलब इसका बताया गया है कि इसका देखिए और, और हम आगे करते हैं तो बोला गया है कि how to apply, यानी कि Form कैसे अप्लाई करें। तो Form अप्लाई करने के लिए सबमिटेड ऑनलाइन एप्लीकेशन, इसका ऑफिशियल वेबसाइट सीआरपीएफ के वेबसाइट से आप Form भर सकते हैं। Form भरने का जो डेट है यहाँ पे देखिए एक पाँच दो हज़ार तेईस को दस बजे सुबह से Form भरने का डेट स्टार्ट हो जाएगा और इक्कीस पाँच दो हज़ार तेईस को तेईस पचपन यानी कि बारह बजे से एक मिनट पहले Form भरने का लास्ट डेट खत्म हो जाएगा। यहाँ पे और, और ऊपर बात करें तो यहाँ पे देखिए एग्जामिनेशन फी दो सौ रुपया रखा गया है sub inspector group B and R S एक सौ रुपया रखा गया है assistant sub inspector group C for for male candidates के लिए general E W S and OBC only candidates belong to S C S T ex serviceman female candidates all, मतलब बताया गया है। Form का पे अगर जो करते हैं भीम यूपीआई से, नेट बैंकिंग से, यूजिंग से कर सकते हैं, मास्टर कार्ड से। ऑनलाइन फी पेमेंट का लास्ट डेट है इक्कीस पाँच दो हज़ार तेईस को ग्यारह बज के पचपन मिनट तक आप Form भर सकते हैं। यहाँ पे सेंटर बताया गया है कि आंध्र प्रदेश में आप कहाँ कहाँ पे सेंटर चॉइस कर सकते हैं। यहाँ पे केरला बताया गया है, उत्तर प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में, मध्य प्रदेश में, यहाँ पे देखिए असम का बताया गया है, यहाँ महाराष्ट्र का बताया गया है, उत्तराखंड का बताया गया है, अंडमान निकोबार में बताया गया है, बिहार में बताया गया है, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, पटना, रोहतास, यहाँ पे मणिपुर बताया गया, चंडीगढ़ बताया गया, वेस्ट बंगाल बताया गया, मेघालय में एक ही सेंटर है, शिलोंग मिजोरम में एक ही सेंटर है। यहाँ पे देखिए दिल्ली में न्यू दिल्ली है, गोवा में पानाजी है, गुजरात में यहाँ पे अहमदाबाद, गांधीनगर, ये सब उड़ीसा में बताया गया, पंजाब में अमृतसर, जलंधर, लुधियाना, और यहाँ पे देखिए राजस्थान में अजमेर, बीकानेर, ये सब जगह आप सेंटर अपना दे सकते हैं। ये सेंटर जो है स्टेट वाइज है, कट ऑफ भी स्टेट वाइज इसका आता है। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देखिएगा तो देखिए सबसे पहले for S I radio operator का जो है वो 200 मार्क्स का होगा, यहाँ पे 200 क्वेश्चन का होगा, two marks for each question. इसका बताया गया है part one and part two. Part one में आपका सौ मार्क्स का एग्जाम होगा जिसमें आपको जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग होगा, 20 क्वेश्चन 40 नंबर के, जनरल नॉलेज एंड अवेयरनेस होंगे 20 क्वेश्चन 40 नंबर के, और जनरल इंग्लिश ग्रामर होंगे 10 क्वेश्चन 20 नंबर के। यहाँ पे पार्ट टू बताया गया है रेडियो ऑपरेटर के लिए, question will be physics and mathematics से पूछा जाएगा जो कि ग्रेजुएट लेवल का होगा। नंबर ऑफ क्वेश्चन 30 होगा, मैक्सिमम मार्क्स 60 नंबर का होगा। और यहाँ पे ग्रेजुएट स्टैंडर्ड कंप्यूटर साइंस से 20 क्वेश्चन पूछा जाएगा और 40 नंबर का होगा। फॉर एसआई क्रिप्टो के लिए बताया गया है कि आपको ग्रेजुएशन लेवल का फिजिक्स मैथमेटिक्स एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अनुसार 30 क्वेश्चन पूछा जाएगा और यहाँ पे 60 क्वेश्चन का होगा और इंग्लिश कंप्रीहेंशन 20 क्वेश्चन होगा, 40 नंबर का होगा। इसमें केवल एक ही एग्जाम होगा। एसआई टेक्निकल में बताया गया है कि यहाँ पे question will be as eligibility criteria physics और मैथमेटिक्स से 50 क्वेश्चन होंगे 100 नंबर के और बीई और बीटेक के इलेक्ट्रॉनिक्स से अगर आप टेलीकम्युनिकेशन तो यहाँ पे पचास क्वेश्चन सौ नंबर के और बीई बीटेक कंप्यूटर साइंस के होंगे पचास क्वेश्चन सौ नंबर के। अगर हम बात करें सिविल मेल कैंडिडेट्स के लिए बताया गया है कि पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट तीन, तो पार्ट वन में आपका होगा पचास क्वेश्चन, यहाँ पे देखिए नंबर को मैक्सिमम मार्क्स पचास क्वेश्चन, पचास क्वेश्चन पचास नंबर के। और यहाँ पे part two general general awareness and general awareness यहाँ पे पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर के। और यहाँ पे physics chemistry mathematics twelfth standard के पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर के, दो घंटे का आपका एग्जाम होगा। फॉर एएसआई टेक्निकल ड्राफ्टमैन में होगा only one paper carrying सौ मार्क्स का। यहाँ पे देखिए एक मार्क्स वन ईच क्वेश्चन, यानी कि एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा। और यहाँ पे फॉर क्लास टेंथ स्टैंडर्ड पंद्रह क्वेश्चन होगा, पंद्रह नंबर के मैथ का होगा, जो कि साइंस का टेंथ स्टैंडर्ड का होगा पंद्रह क्वेश्चन पंद्रह नंबर के, और इंग्लिश होगा टेंथ स्टैंडर्ड के पंद्रह क्वेश्चन पंद्रह नंबर के, जनरल नॉलेज होगा पंद्रह क्वेश्चन पंद्रह नंबर के। और यहाँ पे देखिए पार्ट टू चालीस मार्क्स का होगा जो एएसआई टेक्निकल के लिए होगा। Three years diploma diploma standard radio engineering electronics चालीस क्वेश्चन चालीस नंबर के। और यहाँ पे या three years diploma standard computer science के चालीस क्वेश्चन चालीस नंबर के। और यहाँ पे देखिए या graduate level physics chemistry mathematics चालीस क्वेश्चन चालीस नंबर के। एएसआई ड्राफ्टमैन में आपसे three year diploma standard draftsman course civil में चालीस क्वेश्चन के चालीस नंबर के पूछे जाएंगे। और तेरह नंबर में बताया जा रहा है या three years diploma standard draftsman course on mechanical engineering चालीस क्वेश्चन चालीस नंबर के। और यहाँ पे बताया गया है जो पासिंग मार्क्स रखा गया है ना, वो cut off marks for the post of ASI radio operator crypto technical civil ASI technical में बताया गया है जनरल एक सर्विसमैन के लिए पैंतालीस percent, EWS OBC SC ST के लिए चालीस परसेंट। और अगर हम बात करें तो इसका आप देखिए यहाँ पे देखिए सिलेबस बताया गया है कि part one SI radio operator crypto और यहाँ पे टेक्निकल में मैथ से क्या पूछा जाएंगे, जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग से क्या पूछा जाएंगे, सब यहाँ पे जनरल नॉलेज से क्या पूछे जाएंगे, जनरल इंग्लिश से क्या पूछे जाएंगे, ये सब बताया गया है। अब हम बात करें तो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, यहाँ पे देखिए पीएसटी और एसआई रेडियो ऑपरेटर टेक्निकल के लिए, क्रिप्टो टेक्निकल के लिए, सिविल एसआई टेक्निकल ड्राफ्टमैन के लिए बताया गया है कि फॉर जनरल एससी ओबीसी के लिए 170 सेंटीमीटर मेल कैंडिडेट्स का हाइट हाइट चाहिए और फीमेल कैंडिडेट्स को एक सेंटीमीटर हाइट चाहिए। और चेस्ट यहाँ पे जनरल एससी ओबीसी के लिए अस्सी सेंटीमीटर चाहिए, मेल कैंडिडेट्स को पाँच सेंटीमीटर फुलाना है, फीमेल का चेस्ट नहीं लिया जाता है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो अगर आप शेड्यूल यानी कि एसटी से बिलोंग करते हैं, मेल हैं, तो एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर चेस्ट लिया जाए, सॉरी हाइट लिया जाएगा और फीमेल के एक सौ चौवन सेंटीमीटर लिया जाएगा। अगर आप कुमायूं, गोरखा, डोगरा, मराठा एंड कैंडिडेट्स हैं मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, त्रिपुरा, हिमाचल प्रदेश, असम, यहाँ पे कश्मीर से बिलोंग करते हैं, लेह लद्दाख से, तो आपका एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट लिया जाएगा, मेल का एक सौ पचपन सेंटीमीटर लिया जाएगा फीमेल का। यहाँ पे बताया गया है कि अगर आप जैसे एसटी से बिलोंग करते हैं तो सतहत्तर से बेरासी मेल का चेस्ट लिया जाएगा। और अगर यहाँ पे अगर आप मतलब बिलोंग करते हैं डोगरा, मराठा, अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, ये सब जगह से, तो अस्सी से पचासी आपका ये लिया जाएगा, चेस्ट लिया जाएगा, जो कि मेल कैंडिडेट्स का, फीमेल का नहीं लिया जाता है। यहाँ पे बताया गया है कि यहाँ पे देखिए विड्थ फॉर में, में, मतलब यहाँ पे मेल फीमेल कैंडिडेट्स का बताया गया है। फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट में बोला गया है कि आपको रेस करना है डेढ़ किलोमीटर यानी कि सोलह सौ मीटर का, लगभग एक पॉइंट छः किलोमीटर का रनिंग करना है छः मिनट तीस सेकंड में। और यहाँ पे सौ मीटर का फिनिश करना है जो कि सोलह सेकंड में।
फॉर यहाँ पे मेल फीमेल कैंडिडेट्स को बताया गया है कि आठ आठ सौ मीटर का रनिंग करना है चार मिनट में और सौ मीटर का रनिंग करना है जो कि अठारह सेकंड में। लॉन्ग जंप करना है तीन पॉइंट छः पाँच मीटर जो कि आपको तीन चांस दिए जाएँगे मेल के लिए। हाइट जंप करना है एक दशमलव दो मीटर जो कि तीन चांस दिए जाएँगे और शॉर्ट पुट करना है सोलह एल बी एस सात दशमलव दो छः के जी का चार दशमलव पाँच मीटर इन तीन चांस में। और फीमेल को करना है यहाँ पे देखिए तीन फीट तीन फीट करना है लॉन्ग जंप तीन चांस में और तीन फीट करना है यहाँ पे तीन फीट लॉन्ग जंप या हाइट जंप करना है तीन चांस में। और यहाँ पे physical efficiency test SI civil के लिए यहाँ पे देखिए केवल और केवल रेस किया जाएगा जो कि एक दशमलव छह किलोमीटर का रेस होगा, नौ मिनट में आपको पूरा करना है। यहाँ पे देखिए स्टैंडर्ड कंडक्शन ऑफ एक सर्विस मैन के लिए बताया गया है कि कोई फिजिकल आपका नहीं लिया जाएगा। तो I hope आपको पता चल गया। देखिए अगर हम जो भी एजुकेशन डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की बात करें तो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में आपका जो भी डॉक्यूमेंट्स होगा ना, जैसे अगर आप ईडब्ल्यूएस अप्लाई कर रहे हैं तो आपको वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए जो सर्टिफिकेट होगा वही सर्टिफिकेट मान्य होगा। यहाँ पे देखिए आधार कार्ड होगा, वोटर आईडी कार्ड होगा, पैन कार्ड होगा, पासपोर्ट होगा, ड्राइविंग लाइसेंस होगा, गवर्नमेंट कॉलेज स्कूल आईडी होगा, यहाँ पे देखिए इंप्लॉयर आईडी होगा, एनी अदर, ये सब आपको डॉक्यूमेंट्स, एजुकेशन क्वालिफिकेशन होगा, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होगा, अदर लेटर कास्ट सर्टिफिकेट होगा। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो ईएसएम के लिए अंडरटेकिंग होगा जो कि एनेक्सर तीन में दिया होगा, और यहाँ पे सर्विस डिफेंस पर्सनल के लिए एनेक्सर दो में दिया है वैसा सर्टिफिकेट। और उसके बाद यहाँ पे डिस्चार्ज सर्टिफिकेट जो है ना आर्मेड फोर्स के लिए लेके आना है। तो I hope आपको पता चल गया। यहाँ पे देखिए डिटेल्स ऑफ मेडिकल एग्जामिनेशन को आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं पूरा। I hope आपको पता चल गया कि जो मतलब बीएसएफ में Form निकला हुआ है ग्रेजुएट लेवल का, ये Form आप लोग कैसे भरेंगे, पूरी क्वालिफिकेशन क्या है, सैलरी क्या है, अप्लाई डेट क्या है, सारी डिटेल्स आपको पता चल गया, फिजिकल क्या है। अगर मेरी दी हुई जानकारी आपको पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे विदा लेना चाहूंगा। तब तक आप लोग देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल Form FILLUP की KIKnowledge। जय हिंद दोस्तों।